तो देवास में चाय की एक दुकान पर चाय की चुस्कियों के साथ माहौल क्या है जानने के लिए मैं कुछ लोगों के साथ यहाँ सुपरमार्केट एक जगह है देवास में जो मेन मार्केट है, मैं उधर आ गया। तो आपका नाम क्या है?
अतुल दुबे।
हाँ,
अतुल दुबे।
क्या करते हैं?
मार्केटिंग करते हैं, सेल्स के हम तो, और हम तो रहते हैं इंदौर में।
इंदौर से रोज आते जाते हैं?
नहीं नहीं, हमको महीने में एक आधी बार ही आते हैं।
अच्छा, आप यहाँ देवास के?
जी, मैं देवास का हूँ।
किसी पार्टी के नेता भी हैं?
हाँ, मैं Congress पार्टी से बिलोंग करता हूँ।
यहाँ शहर में Congress पार्टी का कुछ है?
बिल्कुल पूरा माहौल है Congress के पक्ष में, और जो है Madhya Pradesh में गवर्नमेंट Congress की बन रही है।
एक बात बताइए, देवास में कितने वार्ड मेंबर Congress के हैं?
आठ आठ पार्षद है Congress के।
मेयर?
मेयर नहीं है Congress का यहाँ पर।
MP?
जी।
अरे एक भी विधायक MP तो है।
हाँ, विधायक है ना, सज्जन सिंह जी वर्मा।
अरे सज्जन सिंह जी वर्मा कहाँ के हैं? देवास शहर से तो आठ बार से Congress जीत नहीं रही।
हाँ, देवास में नहीं जीत रही Congress, अब की बार माहौल पूरा Congress के पक्ष में है।
आपको सरकार क्या लग रहा है, इंदौर के हैं तो कुछ लग रहा है?
कुछ नहीं कह सकते सर हम, वैसे भी राजनीति क्षेत्र से और इन चीज़ों, क्योंकि हमको हमारे अपने आप से फुर्सत नहीं मिलती। सही बताएं आपको, we are not interested to go under the political matter. I am we are very busy with the sales line and no devote the time to here and there.
अरे Hindi बोल यार, गलत अंग्रेजी बोलना जरूरी है?
हम तो बोलेंगे, हम तो बोलेंगे,
ये सेल्स मार्केटिंग वाले की एक और बीमारी है, गलत बोले चाहे सही बोले बोलेंगे वही, रेल चलाएंगे वही।
बोल तो तो वही बोलेंगे, हाँ रे, रेल वही चलाएंगे हम। हम्म, हम तो वही रेल चलाएंगे।
हाँ,
क्या हमारे पास टाइम ही नहीं रहता तो हम किस बात पे डिस्कस करें?
अरे यार, हिंदुस्तान में जो आदमी है पैदा हुआ और हिंदुस्तान में रह रहा है, ऐसा कौन है जिसको politics और नेतागिरी और चुनाव के बारे में पता नहीं?
नहीं, हमें कोई मतलब हम नहीं, हम बताया ना आपको, वन वर्ड्स में आंसर दिया है, इंटरेस्ट ही नहीं हमको। खत्म बताओ बस, फिर क्या डिस्कस करूँ आपसे मैं?
लेकिन एक बात तो है, जो भी business आप कर रहे हो, जो भी सेल्स मार्केटिंग में आप हो, तो बिना politics के इंटरफियरेंस के, बिना गवर्नमेंट की उसके कोई कोई धंधा पानी चल सकता है देश में?
वो कोई भी गवर्नमेंट आए, अपने को अपनी दाल रोटी सेकना है, मतलब वो चाहे Congress आए या bjp आए या एनी अदर्स आए, वो हमको हमारी दाल रोटी जो सेकना है वो सेकना है। आज कोई इतने साल की उम्र में Congress नहीं थी क्या पहले हमारे ज़माने में? वहाँ भी हमारी दाल रोटी चलती थी। आज bjp है तो भी हमारा काम चल रहा है, खत्म हुआ।
तो आपके हिसाब से Congress का राज ठीक था कि bjp का?
कुछ नहीं हमको कोई, हमको मैं बताया ना आपको, मैं एक्सप्लेन ही नहीं कर सकता आपको कि which is the right and wrong.
और ये शिवराज सिंह चौहान कैसे मुख
मैं कुछ नहीं, मैं, मैं शिवराज सिंह चौहान मैं इतना जानते हैं MP का सीएम है, that's all, बस।
उस काम कैसे किया उन्होंने?
तो हमें क्या पता, हमको तो कोई हम, हमको तो कोई मतलब ही नहीं ना, बता ना।
कोई आपको कोई फायदा मिला सरकार से?
नहीं, हमको कोई फ़ायदा लेना नहीं, हम अपने कर्मों से फ़ायदा उठाते हैं।
तो आपके घर परिवार को लाडली बहना योजना,
सब सब बढ़िया है, हमें लाडली बहना लाडली बहना कोई इंटरेस्ट ही नहीं ना, अप्लाई करते हैं, कुछ भी नहीं करते हम।
सही बताएं आपको फ्रेंकली, जो कुछ हम कर रहे हैं हमारी मेहनत और हमारी लगन से कर रहे हैं। गवर्नमेंट से क्या मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा है वो कोई मतलब नहीं, हमको हमारा पसीना बहाता है।
अच्छा, ये सेंट्रल वाली गवर्नमेंट के बारे में मोदी जी के कुछ बोलना चाहे?
नहीं नहीं, मोदी जी जो देखो, जो टीवी न्यूज आती है, ये आती है, राजनीति के तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं, बताऊँ आपको मैं। आप कितना भी कुछ सोच लो, बोल लो, कर लो, किसी को माइनस मार्किंग दो, किसी को प्लस माइनस दो, उससे हमारी बॉडी लाइन पे कोई असर नहीं पड़ेगा। क्योंकि क्या है, वो ना तो हमको कुछ दे सकते हैं ना हम उनको दे सकते हैं, सीधी बात है। वो तो कर, कर बात है। वो लॉन्गर चैनल में हम जाते ही नहीं है कि वो अप्लाई करो फिर वहाँ जाओ फिर ये करो वो करो, this all totally nonsense.
तो ये एक बात बताओ, ये bjp सरकार 20 साल से है तो मध्य प्रदेश का विकास हुआ उस हिसाब से?
जो देखो, हमको जो विकास करना मिला है, जो कर रही है, सड़कें बन गई, ये बन गई, वो ठीक है ना, गाड़ी हमारी कार जाती है, धक्के नहीं लगते, धक्के नहीं लगते, दैट्स ऑल राइट, खत्म बात। बाकी क्या करना हमको, हमको उनसे कोई इंटरेस्ट वो नहीं है कि हमको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ दें। जो कमाना हमको हमारे लेवल पे कमाना और चलाना है। सिक्सटी फाइव ईयर रन कर रहा हूँ मैं, तो अब मैं क्या बोलूँ आपको।
अच्छा भैया, दुबे जी के तो बहुत घुमाने पर भी घूम नहीं रहे, आपका क्या विचार है? शर्मा जी?
सर मेरा ऐसा मानना है कि सर अभी जो केंद्र की अगर बात करूं मैं, तो केंद्र में मोदी जी का नेतृत्व काफ़ी अच्छा है, क्योंकि उनने खैर जब से मोदी जी आए हैं, भले से बेरोजगारी के लिए खैर मोदी जी ने भी ऐसा कुछ कोई ठोस कदम नहीं उठाया है, लेकिन ये मानेंगे कि एक मोदी जी ने जब से आए हैं कुछ डिजिटल के मामले में बहुत अच्छा किया है। जैसे पहले कोई योजना आती थी तो डायरेक्ट वो कस्टमर तक पैसा नहीं पहुंचता था, और अभी जो आ रहा है वो डायरेक्ट पैसा कस्टमर तक पहुंच रहा है, मतलब बिचौलिया सिस्टम खत्म हो गया। मोदी जी के आने से ये डेफिनेट हंड्रेड परसेंट फायदा हुआ है।
और ये शिवराज जी की सरकार के बारे में और इस बार मध्य प्रदेश के चुनाव के बारे में आपका क्या मानना है?
सर शिवराज जी ने भी अच्छा काम किया है, नो डाउट, ऐसा नहीं है, और अच्छा कर रहे हैं वो भी। पर अपन किसी सरकार के बारे में ये नहीं कह सकता हूँ कि मतलब ये सरकार आएगी वो आएगी, वो इस विषय में नहीं बता सकता, लेकिन नो डाउट शिवराज जी ने काम बहुत अच्छा किया है, और अभी तक जो अठारह साल उन्होंने काम किया अच्छा ही किया है।
आप क्या मानते हैं?
किस बारे में सर?
अरे सब कहानी हो गई आपका, ये सीता किसकी माता थी, ये क्या पूछ रहे थे अभी?
तो किस बारे में पूछना चाहते हैं आप? आप लाडली बहना के बारे में सुनना चाहते हैं मेरे से?
हम चुनाव के बारे में जो चुनाव,
चुनाव के बारे में। चुनाव में तो इस बार बदलाव होगा मध्य प्रदेश में, और बदलाव जरूरी है।
ऐसा क्यों आप मानते हैं कि बदलाव जरूरी है?
जी,
बदलाव जरूरी क्यों आप मानते हैं?
बदलाव इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो लाडली बहना योजना इनने निकाली है, वो लाडली बहना इनने नहीं निकालना थी, उसकी जगह वृद्धा वृद्धाओं को देना था। जो ला, लाडली बहना सब युवा है, वो तो कमा खा लेगी, और जो वृद्ध है वो कहाँ से लाएंगे पैसा?
और वृद्धों में एक लिमिट दे रखी है उन्होंने, एक कुछ मतलब कार्रवाई ऐसी है।
अरे लाडली बहना योजना से ही बदलाव आपको दिखाई दे रहा है कि अब बहुत दिन हो गया bjp में MP का शासन?
नहीं, बहुत दिन से मतलब नहीं, बहुत दिन से तो हम Congress को भी देखते आ रहे हैं। हम बेल जोड़ी से वोट डाल रहे हैं Congress में, जनसंघ में भी डाला दीपक मतलब अपना था जनसंघ, उस टाइम भी डाला दीपक में, तब से मैं डाल रहा हूँ। और गाय बछड़े में भी डाला है, सेठी जी को जिताया मैंने यहाँ से।
हम्म बहुत बड़े नेता थे।
सेठी जी की एक देन थी जो नोट प्रेस जो देवास में लेके आए।
तो इस बार bjp जा रही है कि आ रही है?
नहीं सर, ये तो हम नहीं बता सकते, लेकिन बदलाव जरूर होगा।
तो बदलाव होगा तो जा रही है, और क्या बदलाव होगा कि खाली सीएम सीएम बदलाव होगा?
तो और, और भी नहीं, सीएम से मेरा कोई आपत्ति नहीं है। सीएम साहब शिवराज जी बहुत अच्छे हैं, बहुत बढ़िया नेता हैं, मैं उनके बारे में कुछ ऐसा नहीं बोल पाऊँ। लेकिन उन्होंने भी कुछ करा है, जैसे व्यापम घोटाला, उसके बारे में कुछ बोलना मतलब चुप्पी साध रखी उन्होंने। कोई पटवारी घोटाला भी हुआ, उसमें चुप्पी साध रखी है। ऐसे काफ़ी सारे घोटाले हैं, जैसे रेत घोट-, रेत घोटाला हुआ, डंपर घोटाला हुआ उनके ज़माने में, वो नहीं होना चाहिए।
चलिए ठीक है, अब मैं जरा दूसरी तरफ।